नमस्कार दोस्तों आप से वोका स्वागत है बियार बोर्ड मैट्रिक परिक्षा 2025 के लिए बिग्यॉन का Important Objective प्रश्ण या सभी प्रश्ण बिःतर बोर्ड मैट्रिक फाइनल परिक्षा में बार बार पुछे गए हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखें क्योंकि बिल्कूल ऐसे ही आपको विग्योन में अबजेक्टिव मिलेगा हुबो हुब तो देखिए पहला नमर प्रश्ण है बिद्धु धारा का SI मात्रक है अगला प्रश्ण है बिद्धु चुम्बक बनने के लिए उप्युक्त पदार्थ है नर्म लोहा उप्सन नमर A सही है नर्म लोहा का बिद्धु चुम्बक बनाया जाता है अगला प्रश्ण है बिद्धु धारा उत्पन करने की युक्ती को कहते हैं बिद्धु धारा उत्पन करने की युक्ती को कहते हैं जनीत्र उप्सन नमर A सही है प्रश्ण है आ मीटर को बिद्धु परिपत में कैसे जोड़ा जाता है तो श्रेनी करम में उप्सन नमर A सही है धात्वों में धारा वाहक होते हैं धात्वों में धारा वाहक होते हैं मुक्त इलक्ट्रोन धात्वों में धारा वाहक होते हैं मुक्त इलक्ट्रोन उप्सन नमर B सही है अगला प्रश्ण है एक बल्व से मिनट में 120 कुलोम आवेस प्रवाहित हो रहा है तो बिध्धु धारा का मान ग्यात करें तो देखिए बिध्धुधारा का महन ग्याद करने के लिए बोला गया है तो बिध्धुधारा का जो सुत्र होता है I बढ़ावर Q बटे T Q यानि 120 कोलोम होगा और T एक मिनट में 60 सकेंड होता है तो एक सो बीस बटे 60 सकेंड तो इसको भाग दिया जाए तो दो बार में कर जाएगा यानि कि दो एमपियर होगा तो अप्शन नमर हो जाएगा आपका अप्शन नमर भी सही है अगला प्रश्न है जब किसी चालक तार से बिद्धु धरा प्रवाहित होती है तो गती सिलकन होते हैं जब किसी चालक तार से बिद्धु धरा प्रवाहित होती है तो गती सिलकन होते हैं इलक्ट्रोन ओप्सन नम्मर D सई है अगला प्रश्ण है आ मीटर से निम्दलिखीत में किसे मापा जाता है धाड़ा ओप्सन नम्मर A सई हो जाएगा अगला प्रश्ण है निम्नलिखीत में से कौन उपकरन बिद्धु धारा की उपस्थिती दर्साता है तो गेलवेनोमीटर ओप्शन नम्मर ए सही हो जाएगा एमपियर घंटा मात्रक है आवेस का ओप्शन नम्मर बी सही हो जाएगा उर्जा का एसाई मात्रक होता है जूल ओप्शन नम्मर बी सही है जूल आवेस का मत्रक है आवेस का मत्रक है क्लोम ओप्शन नम्मर ए सही है एक वॉल्ट कहलाता है एक जूल वटे क्लोम ओप्शन नम्मर बी सही हो जाएगा वॉल्ट मीटर ओप्शन नम्मर बी सही हो जाएगा वॉल्ट मीटर विवांतर का एसाई मात्रक होता है वॉल्ट ओप्शन नम्मर बी सही हो जाएगा सुक्स सेल में इलक्ट्रोन किस धातू का होता है सुक्स सेल में रीन इलक्ट्रोन किस धातू का होता है जस्ता का उप्सान नमर बीस है यह जस्ता का सुक्स सेल में घैन इलक्ट्रोन किस धातू का होता है कालवन ओप्षन नमर सी सही है कालवन बिद्धुत सेल का प्रतीक है ओप्षन ए सही हो जाएगा अर्ध चालक का ताप बहरने पर उसका परतीरोद क्या होता है अर्ध चालक का ताप बहरने पर उसका परतीरोद क्या होता है घटता है ओप्षन नमर बी सेवजा का घटता है किसी उपकरण में घन पलस और रिन माइनस का चिन्य नहीं होता है किस उपकरण में घान पलस और रिन माइनस का चिन्ज नहीं होता है कुंडली में ओप्सन नमर सी सही है बैटरी से किस परकार की धारा प्राप्त होती है द्रिश्ट धारा ओप्सन नमर बीस सही है द्रिश्ट धारा निम्न में से कौन सा संबन्द सत्य है वी वरावर आई आर ओप्सन नमर सी सही है परतिरोध का एसाई मात्रक क्या है ओम ओप्सन नमर सी सही है किसी कुंडली का परतिरोध ग्यात करने का सुत्र है ओप्सन नमर बीस सही है आर बरावर भी वटे आई ताप बहरने पर चालक का परतिरोध ताप बहरने पर चालक का परतिरोध क्या होता है बहरता है ओप्सन नमर एस सही है बिद्धूत परतिरोधक्ता का एस आई मात रख है ओम इटर अउप्सन नमर डीस सही है निम्न लिखीत में से कौन बिद्धूत का सबसे अच्छा चालक है चांधी ओप्सन नमर एस सही है कर रोगां हुट